हेलो एन वेल्कम फ्रेंड्स मैं डॉक्टर मिहुल दिक्षित आप सबका स्वागत करता हूं हमारे चैनल भारी पैट्स में और आज हम जो डिसकस करने जा रहे हैं वो एक ब्रीड के बारे में कर रहे हैं जिसका नाम है मारली जो है यह ग्रेट डेन के डिराइवड एक सेक्श के ग्रेट लेंस आते हैं उन साथ में मैं आपको क्लासिफाई करके एक बता है सब से पहले आता आब फॉन किलर का ग्रेटिन जो काफी कमन है नेक्स नтовी मैंने विडियो मैंने दिया हुआ है जो सेलड किया गया था अपने ही लोकेशन के आसपास ही नेक्स्ट आती है हारली क्वीन ये भी बहुत ही ज्यादा खुबतुरत डॉग होता है ब्लैक और वाइट का कॉंबिनेशन इसमें आपको मिलता है नेक्स्ट कलर जो आता है वो मेंटेल कलर आता है वो भी काफी सुंदर है दिखने में जो सब जो टाइप है वो आता है मारली जिसके बारे में आज खास करके हम पूरा वीडियो देखने वाले हैं पूरा डिसके बारे में करेंगे मारली जो है इसका स्पेसिफाइड अगर किया जाए तो ये ग्रे होगा और उसके साथ में स्पॉट्स और स्पॉच्छेस जो होते हैं यह सारे ब्लैक कलर के यूजूली आपको दिखेंगे यहाँ पर एक बात इंपॉर्टन्ट नोट करने के जैसी है कि इसमें कहीं पर भी आपको वाइट कलर पूरी बॉड़ी पे नहीं दिखेगा काफी सारे लोग कंफ्यूज करते हैं हारली और मारली में तो मारली जो है य यानि इसका जो शेड होगा कंपरेटिवली हारली से कई गुना ज्यादा डारकर शेड आ जाएगा वो सबसे इंपॉर्टन्ट है मारली तयार कैसे होते हैं देखिए यह एक म्यूटेटेड ब्रीड है म्यूटेटेड का मतलब है उसमें कई सारे चेंजेज करके या कई सारे सिफिफिक ब्रीडिंग करके फिर यह मारली क्वीन की जो ब्रीड है यह का कया मारली यह रेयर ब्रीड है तो काफी हalter तक हम देखते हैं तो यह रेयर होते हैं काफी कम लोग हैं जो के इसका और मेल और फीमिल दोनों भी प॥मिल मिलना थोड़ा सा बैसा मκα caucus अब lump Strike पर उन जो आप आप आम यहां पर एक तो मारली क्वीज़ जो है यह बहुत जवादा क्लोज दिख्ती है आपको हड़ी क्वीज़ जैसे इसका नाम भी रखता है मार्ली क्वीन उसके बाद में आती है ब्रिंडल मार्ली जिसका भी मैं आपको पिचर इमीडियेटली दिखा रहा हूँ यह कुछ-कुछ दिखने में आपको जो ब्रिंडल ग्रिंडेन होते हैं उसकी तरह से दिखेंगे लेकिन पैचेस हलके से बड़े होंगे ब्लैक कलर का जो खास करके पैचेस हम देखते हैं तो वो ज्यादा तरके बड़े दिखेंगे लेकिन जो कलर है वो डारकर होगा इसमें नेक्स हैं मेंटल मार्ली अगेन सेम चीज मैं आपको बता दूँगा कलर पैटरन वगेरे सभी में सेम होता है ब्ल्यू मार्ली एक होता है तो ब्ल्यू में भी अगेन पैचेस सेम पैटरन में ही आ जाएंगे फॉन मार्ली ये भी सबसे कॉमन ब्रीड आपको दिखाई देगी फॉन कलर में भी जो है पैचेस भी थोड़े से लाइटर शेड़ में होंगे और चोकलेट मार्ली चोकलेट मार्ली हाला की बहुत ज़्यादा कम आपको दिखाई देगी यूजियल मार्केट में क्योंकि इनका कलर पॉरली चोकलेट के जैसे डार्क ब्राउन कलर होगा पैचेस का हाला कि उसका जो background या base color जो होगा वो थोड़ा सा हलके color का होगा जैसे आप image में देख रहे हैं तो आज के जो Marley के बारे में जो information थी उसका वस video इतना ही मिलते हैं हमारे next video में अगर कुछ queries, कुछ questions अगर आपको gradient के बारे में हैं या कोई और topic के बारे में होगा तो हमें comment कीजिए हम उसके बारे में भी जरूर वीडियो में बताएंगे मिलते हैं हम हमारे next video में तब तक के लिए जैहिंद अब तक आपने अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो ये जो logo है इसे click कीजिए और इस पे एक red color का आपको subscribe बटन आएगा उसे click करेंगे तो आप हमारे चैनल को subscribe कर पाएंगे और सारे हमारे नए वीडियो देख पाएंगे